Friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम जानेंगे shipping line payment procedure. जब हम कोई भी गुड्स इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हमें परचेज ऑर्डर बनाना पड़ता है। और जब हम परचेज ऑर्डर बना देते हैं तो जो हमारा शिपर है हमें गुड्स को सप्लाई करता है, जिसे हम सप्लायर कहते हैं। जब सप्लायर अपनी कंट्री से गुड को गुड्स को डिस्पैच कर देता है तो वो हमें प्री इंटीमेशन document भेजता है। प्री इंटीमेशन document हमारे पास आते हैं ईमेल के थ्रू। इसके अलावा वो हार्ड कॉपी भी अपने बैंक में सबमिट कराता है as per payment procedure. Documents हमारे पास बैंक के थ्रू आ जाते हैं, ठीक है। जब गुड्स पैक होके लोड होके हमारे पास आ जाते हैं तो हमारे पास आते हैं document. वो document हम अपने एजेंट को शेयर करते हैं जिससे कि वो अपने इंपोर्ट की preparation कर लें, क्योंकि एक्चुअल में शिपमेंट वहाँ से भी डिस्पैच हुई है, इन ट्रांजिट है शिपमेंट, तो पहले से हम अपने इंपोर्ट की preparation कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे चार्जेस बनेंगे, फ्रेट का चार्जेस और डिलीवरी ऑर्डर चार्जेस। जब तक हम ये चार्जेस पे नहीं करते हैं, शिपमेंट की डिलीवरी ऑर्डर एजेंट को नहीं मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं FOB ship term, free on board. तो फ्री ऑन बोर्ड के केस में जो फ्रेट होगा वो हम पे करेंगे एज ए इम्पोर्टर, क्योंकि जो जो सप्लायर है हमारा वो हमें जो इनवॉइस बनाई उसने उसमें चार्ज जोड़े हैं सिर्फ पोर्ट ऑफ लोडिंग तक के चार्ज, वहाँ तक का जितना भी खर्चा लगा उसने अपने इनवॉइस में जोड़ के हमें दे दिया। अब जो आगे का खर्चा है वो हम हम देंगे। तो इसमें हमें चार्ज करना पड़ेगा, फ्रेट पे करेंगे, डिलीवरी ऑर्डर चार्ज पे करेंगे, इम्पोर्ट ड्यूटी पे करेंगे और चार्ज पे करेंगे हम पोर्ट ऑफ डिस्चार्ज से लेके हमारी फैक्ट्री तक का खर्चा, जैसे बाई ट्रेन या बाई रोड जैसे भी आएगा तो वो खर्चा, ये खर्चे हमें पे करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे चीज़ समझने की यह है कि जैसे ही गुड्स पोर्ट ऑफ डिस्चार्ज पे आए, shipping line अपना इनवॉइस जनरेट करेगी, ओके, और IGM file करेगी कस्टम में, IGM सॉरी IGM file करेगी कस्टम में, ओके। तो इनवॉइस और डिलीवरी ऑर्डर के चार्जेस वो एजेंट्स को हैंड ओवर करेगी, क्योंकि एजेंट वहाँ पे बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा, ठीक है। तो जो बिल होंगे उसके वो एजेंट को मिलेंगे, एजेंट देखता है अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। कभी कभी क्या होता है कि बहुत शिपिंग लाइन के बिल बहुत हेवी आते हैं, जैसे कि एक साथ हमने चालीस कंटेनर इंपोर्ट कर लिए तो उसका फ्रेट बहुत ज़्यादा होगा और डिलीवर डिलीवर ऑर्डर चार्जेस भी बहुत ज़्यादा होंगे। तो उस केस में क्या होगा, जो हमारा एजेंट है वो हमें बोलेगा कि ये चार्जेस पे करो आप, क्योंकि उसके पास इतने पैसे होंगे नहीं उस टाइम। और कम पैसे हो, अगर जो डिलीवरी ऑर्डर और फ्रेट के चार्जेस कम है तो वो सी एच ए एजेंट हमारा वहाँ पे पे करके अपने बिल में लगा के हमें दे देता है। तो इस केस में क्या होगा कि जब हाई लेवल का हाई चार्जेस होंगे, हाई डिलीवरी ऑर्डर चार्जेस होंगे और हाई फ्रेट होगा, तो उस केस में वो फिर हमसे बोलेगा कि आप पे कर दो। तो हम एज ए इम्पोर्टर वो हमें मेल करेगा शिपिंग लाइन के इनवॉइसेस, ठीक है। तो हम क्या करेंगे फिर, जैसे हमारे पास आया एज ए इम्पोर्टर, हम अपने फिनांस को वो ईमेल करेंगे कि भाई इसकी पेमेंट कर दो, हमारे गुड्स पोर्ट पे आ गए हैं, जब तक हम पेमेंट नहीं करेंगे वो डिलीवरी ऑर्डर हमें मिलेगा नहीं, ठीक है, गुड्स एजेंट को मिलेंगे नहीं, ओके। तो यहाँ पे हमारे फिनांस टीम क्या करेगा, पेमेंट करके यूटीआर डिटेल शेयर कर देगा, पेमेंट डिटेल की। वो डिटेल हम अपने एजेंट को दे देंगे कि भाई पेमेंट हो गई, आप डिलीवरी ऑर्डर ले लो, ठीक है। एक स्टेप ये हो गया। दूसरी स्टेप क्या है इसमें कि अगर जो हम पेमेंट किए वो टाइम पे पे नहीं करेंगे, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारे एजेंट ने हमें मेल कर दी कि ये पेमेंट करवानी है और बीच में दो तीन दिन की छुट्टी आ गई, हमारे फिनांस ने पेमेंट नहीं की, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में हमारे जो चार्जेस हैं वो डिटेंशन चार्जेस लगते हैं और डेमरेज चार्जेस लगते हैं। तो वो चार्जेस जो होंगे वो हमें फोर्टीन डेज़ तक फ्री रहता है। अगर फोर्टीन डेज़ से ज़्यादा हो जाता है, हम एम्प्टी कंटेनर रिटर्न नहीं करते हैं, तो फिर वो चार्जेस लगना स्टार्ट हो जाते हैं। तो हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जो तो हम अपने शिपिंग लाइन की पेमेंट करवा रहे हैं तो वो हमें जैसे ही हमारे पास पेमेंट की रिक्वेस्ट आई एजेंट के थ्रू, हम तुरंत अपने अकाउंट्स में भेजेंगे और उसकी पेमेंट करवाएंगे ताकि वो अपना एजेंट वहाँ से गुड्स की डिलीवरी ले सके, ठीक है। अब बात का प्रोसीजर क्या है, जैसे पेमेंट प्रोसीजर होता है सी एच ए को वहाँ से डिलीवरी ऑर्डर मिल जाता है, ठीक है, और वो अपनी और अदर पेमेंट भी करता है, जैसे ड्यूटी पेमेंट हो, वो पेमेंट करके गुड्स की अपनी कस्टडी में ले लेता है। और उसके बाद ये अपने एजेंट अब ट्रांसपोर्टर की हेल्प से ये गुड्स हमारी फैक्ट्री तक पहुंचाते हैं। तो इस केस में होता क्या है, गुड्स को अपने फैक्ट्री तक पहुंचाने के लिए हमारा प्लांट जो है जहाँ पे गुड्स डिलीवरी होगी वहाँ से हम ई वे बिल का ई वे बिल का पार्ट ए प्रिपेयर करेंगे और पार्ट बी ट्रांसपोर्टेशन प्रिपेयर करके ई वे बिल जनरेट होगा और फाइनली जो गुड्स हैं वो हमारी फैक्ट्री में लग जाएंगे। तो इस सेशन में समझने वाली चीज़ ये है कि हम किस प्रकार से शिपिंग लाइन की पेमेंट करवा करवा सकते हैं, ठीक है, और इसी प्रकार से हम कुछ कस्टम ड्यूटी की भी पेमेंट करवाते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में हम आ, हमने यही जाना कि जो प्रोसीजर होता है इंपोर्ट का, पेमेंट प्रोसीजर क्या होता है, ठीक है, एजेंट का क्या इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है, हमें डॉक्यूमेंट कब मिलते हैं। तो आज के सेशन में इतना ही। नेक्स्ट सेशन में हम और भी जानकारी के साथ नई वीडियो के साथ आएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। Thank you for watching this session. Have a nice day.